Hello everyone, welcome to jrfadda। मैं अदिति आप सभी लोगों के लिए लेके आई हूँ आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी न्यूज़। इंटरेस्टिंग अनाउंसमेंट ये है, जितने स्टूडेंट jrfadda application पे मेरे साथ जुड़े हैं उन्होंने तो ये देख भी लिया होगा, बट अब मैं फाइनली इसका पूरा स्कीम आप लोगों के सामने लेके आई हूँ। वेट कर रही थी फेब्रवरी का, और फेब्रवरी से एक नई चीज़ है जो मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ। सबसे पहले तो आप सभी लोगों को मैं ये बता दूं कि यूजीसी नेट एग्जामिनेशन के लिए अगर आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो और अगर आप सभी लोगों ने थोड़ा बहुत भी प्रीवियस ईयर एनालिसिस किया है, पिछले सालों के एग्जामिनेशन का ट्रेंड देखा है, तो आपने नोटिस किया होगा कि यूजीसी नेट एग्जामिनेशन के अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का बहुत ज़्यादा वेटेज होता है। इवन किसी भी एग्जाम के लिए पिछले साल के क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ज़रूरी होता है। और आप सभी लोगों के लिए जब भी मैं कोई बैच अनाउंस करती हूँ तो उस बैच के अंदर मैं पिछले दो बारी के आप लोगों के जो प्रीवियस ईयर होते हैं वो सॉल्व करवाती हूँ। जैसे कि अभी एटम 2.0 चल रहा है तो उसमें भी मैं आपको 2023 के सारे के सारे जो तीन शिफ्ट्स के पेपर हुए हैं वो सब सॉल्व कराऊंगी। इवन 2022 के भी क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे अर्ली बर्ड वाले जो बैच था उसके भी क्वेश्चंस आपको यहाँ मिलेंगे, वो सब ठीक है। बट अगर मैं बात करूँ तो आप सभी लोगों का एक सवाल होता है कि मैम कितने साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो हमें करने चाहिए, या कैसे हमें प्रीवियस ईयर को सॉल्व करना चाहिए, क्या हम कर सकते हैं, कैसे हम कर सकते हैं। तो यूट्यूब पे मैं बहुत सारे वीडियोस बिट्स एंड पीसेस के अंदर बनाती हूँ जहाँ पर मैं आपको ये बता सकती हूँ या दिखाती हूँ कि देखो ऐसे प्रीवियस ईयर को डिकोड करना है, इस क्वेश्चन को ऐसे पढ़ना है, वैसे पढ़ना है, ये सब चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। अब आप सभी लोगों की ही डिमांड के ऊपर एक आइडिया है जो लेके आई हूँ, और ये जो आइडिया है ये उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो शायद बड़े कोर्स के अंदर एनरोल नहीं कर सकते, या जिनके पास में फाइनेंशियली कोई इशू है या कुछ भी है, या कोई रिपीटर है जिसने पिछले साल ऑलरेडी पढ़ लिया है, तैयारी कर ली थी बट कुछ नंबरों से उनका नेट या jrf रह गया है, तो उन सब बच्चों के लिए एक fresh batch, totally live batch लेकर मैं आई हूँ, जिसके अंदर मैं फुल लाइव क्लासेस लेके आ रही हूँ। और अभी मैं सिर्फ अपने लिए ही अनाउंस कर रही हूँ, यानी कि मैं हूँ जो पेपर वन और मेरा पेपर टू कंप्यूटर साइंस आपको यहाँ पर पढ़ाने वाली हूँ। क्या स्कीम है, कैसे है और पिछले 10 साल के प्रीवियस ईयर कैसे सॉल्व करने हैं, क्या इनका इंपॉर्टेंस होता है, वो मैं आप लोगों को एक छोटे से बात से बता सकती हूँ। अगर आप लोगों ने कंप्यूटर साइंस का इस बार वाला पेपर देखा होगा या पेपर वन के भी इनफैक्ट पेपर्स देखे होंगे, तो बहुत सारे 2014 के और 2016 के सवाल है जो आप लोगों को यहाँ पर देखने मिले होंगे। UGC NET examination NTA conduct करवाता है और एनटीए इस वक्त इतना अनप्रेडिक्टेबल हो चुका है, इतना अनप्रेडिक्टेबल हो चुका है कि कुछ नहीं कहा जा सकता। पिछली बारी लगा था नॉर्मल नॉर्मलाइजेशन से बहुत सारे सवाल आएंगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आएंगे, नहीं आए। सीपीयू शेड्यूलिंग से लगा था न्यूमेरिकल नहीं आएंगे, नहीं आए, बट नॉन न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आ गए, अप्रोचेस वाले क्वेश्चंस आ गए। 2014 दिसंबर के डायरेक्ट क्वेश्चन रिपीट हो गया, 16 का भी दिसंबर वाला क्वेश्चन डायरेक्ट रिपीट हो गया आपके लिए। यही से सारा का सारा, जैसे आप जानते हो मैं पूरा पूरा का पूरा एनालिसिस करके आप लोगों के लिए वीडियोस बनाती हूँ, तो वहीं पर जब मैं एनालिसिस कर रही थी तो इनफैक्ट आपका पेपर वन और आपका कंप्यूटर साइंस जो अपना पेपर है, इसमें मैंने देखे चौदह के और सोलह के सवाल, अठारह के सवाल भी मैंने कुछ देखे। यूजुअली हमेशा मैं बोलती हूँ 2019 के बाद से जब से एनटीए पेपर लेना शुरू किया है आप जो है वो रिवीजन कर सकते हो, बट दिनों दिन आप जब जानते ही हो कि कंपटीशन बढ़ता जा रहा है और एग्जाम के अंदर अनप्रिडिक्टेबिलिटी ही एक चीज़ है जिसकी वजह से फिल्टरेशन प्रोसेस थोड़ा और डिफिकल्ट हो सकता है, क्योंकि ऑफकोर्स एक सिलेक्शन बॉडी जो है वो चाहेगी कि उनका फिल्टरेशन प्रोसेस बहुत डिफिकल्ट हो। और अगर आप इस बार भी नोटिस करो तो बहुत कम बच्चे हैं जिनको jrf मिला है। जैसे हमारे पास में कंप्यूटर साइंस में तो मात्र इकतालीस लोग हैं जिनका jrf हुआ है। तो आप ये नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पर फिल्टरेशन प्रोसेस और ज्यादा और ज्यादा पेचीदा बनाया जा रहा है। इसीलिए मैं पिछले 10 साल के क्वेश्चंस खुद से हाथ से आप लोगों को सॉल्व करवाने वाली हूँ। ये 10 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम लाइव बैच के अंदर सॉल्व करने वाले हैं। और देखो क्या मैंने स्कीम सोचा है वो मैं आप लोगों को समझाती हूँ। इनफैक्ट अगर मैं बात करूँ तो देखो जो पेपर वन का क्लास होगा तो एक क्लास के अंदर इमेजिन करिएगा, जैसे हम लोगों ने ICT यूनिट पकड़ी तो मैं पहले ICT के 2014 से 2023 दिसंबर तक के सारे के सारे जो प्रीवियस ईयर है वो आपको सॉल्व करवाऊंगी। हर दिन के अंदर हम 10 से 20 क्वेश्चन ही सॉल्व करेंगे। मैं फिर आपको बता देती हूँ कि मुझे बल्क से मतलब नहीं है। 2014 से पूरा का पूरा ग्राफ बनाते हैं कि 14 में कैसा सवाल ICT का था, 15 में कैसा था, 16 में कैसा था, 17 में, 18 में, 19 में, 20 में, 21 में, 22 में और 23 में, पूरे के पूरे 10 साल का जो पेपर है वो मैं आपके सामने रखूंगी एक क्लास के अंदर। और फिर हम इसको पूरा का पूरा डिस्कस करेंगे, टॉपिक डिकोड करेंगे। अगर किसी ने कैप्सूल कोर्स का देखा था सेशन तो बिल्कुल वैसी ही पीपीटीज है जो मैं आपके लिए बनाऊंगी और आपके पास में वो पीपीटीज भी पहुंचेगी। पेड बैच होने वाला है, पहले ही मैंने अनाउंस कर दिया है। दूसरी चीज, अब यही चीज होगी कि पेपर टू वालों के लिए, जो कि कंप्यूटर साइंस के लिए मैं अभी लॉन्च कर रही हूँ, कंप्यूटर साइंस के अंदर भी सेम यही चीज होगी कि 2014 फिर 2015 इस तरीके से जो है वो हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू होंगे। और ये मैं यूनिट वाइज आपके लिए करूंगी। यूनिट वाइज करूंगी तो आपके पास में भी अलग से डेटा कलेक्ट हो जाएगा और जितने भी बच्चों की ये डिमांड होती है कि मैम टॉपिक वाइज क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे, वो आप सभी बच्चों को मिल जाएंगे। तो मेरे लिए ये जो बैच है ये बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो मेहनत वाला बैच है। तो हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, पूरे हम टीम है ना, हमारी कंटेंट टीम है, सब आपके लिए बहुत मेहनत करके ये बैच लेके आए हैं, क्योंकि एक एक पेपर उठा के टॉपिक को फिल्टर कर करके क्वेश्चंस लेके आना थोड़ा सा डिफिकल्ट काम होता है। और यही चीज़ है जो मैं आप लोगों के लिए एप्लीकेशन पे लाई हूँ। अब क्योंकि एप्लीकेशन के ऊपर हंड्रेड एम एस भी आ गया है तो भले ही मैं दस क्वेश्चन करूँ, पर दस क्वेश्चन के अंदर जो भी बच्चे होंगे उनके साथ मैं अच्छे से वीडियो कॉल भी कर सकती हूँ, क्योंकि आप आपको पता है jrfadda प्लेटफॉर्म पे हम वीडियो कॉल कर सकते हैं, मैं आपसे ऑडियो पे चैट कर सकती हूँ, चैट का लैग जो है वो भी अब बिल्कुल खत्म हो गया है। तो वो सारे फीचर्स को यूज करते हुए मैं फुल फ्लैश आपके लिए जो लाइव बैच है वो लेके आई हूँ। मैं हमेशा बोलती हूँ थ्योरी जितनी हो सकती है रिकॉर्डिंग पढ़ो और क्वेश्चंस जितने हो सकते हैं लाइव सॉल्व करो। तो ये चीज है, ये बैच है जो मैं आप लोगों के लिए अनाउंस कर रही हूँ। बैच का नाम मैंने अनाउंस करने के समय आपको बताना है, ignition batch for UGC NET examination launch कर रही हूँ। पेपर वन भी होगा इसके अंदर और पेपर टू भी होगा। पेपर वन के अंदर मैं सारी यूनिट्स के क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी और जो पेपर टू होगा वो मेरा ऑफकोर्स कंप्यूटर साइंस होगा। Full paper one plus paper two का फुल डिटेल्ड दस साल के सॉल्यूशंस आप लेना चाहते हो तो इसकी प्राइस रखी है मैंने बिल्कुल नॉमिनल, दैट इज 3999।
अगर आप ये पे कर सकते हो तो आप ये बैच ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत बेनिफिट होगा। जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि कंप्यूटर साइंस से नहीं है और वो चाहते हैं कि मैम या मुझसे वो पूरा पेपर वन पढ़ना चाहते हैं, तो मैं आपको ये बता दूं कि पूरा पेपर वन का पिछले दस साल का सोल्यूशन लेके आऊंगी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो दस साल का सोल्यूशन मैं लेके आने वाली हूँ, ये मैं लेके आने वाली हूँ जो आप लोगों के टॉप फाइव सब्जेक्ट्स होते हैं ना वहां से, और फिर मुझे कुछ क्वेश्चंस अच्छे लगेंगे तो नो फॉल्स प्रोमिसेस, जैसे आप जानते हो मेरे पास में और कुछ भी नहीं है, सिर्फ अपनी ऑनेस्टी है, वही ऑनेस्टी आपको देती हूँ। तो टॉप फाइव सब्जेक्ट्स जैसे कि आपके कॉमर्स का पेपर हो गया, आपके लिए आपका जितने सब्जेक्ट्स मेरे पास है ना, कंप्यूटर साइंस का हो गया, एजुकेशन का हो गया, इकोनॉमिक्स का हो गया और आपके ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड के हो गए, ये सब्जेक्ट्स को लेकर उनसे मैं पेपर निकालूंगी और आपको दूंगी। बाकी सभी सब्जेक्ट्स के अंदर जो है वो डिफिकल्टी लेवल इतना ज़्यादा नहीं रहता है जितना इन सभी एग्जाम्स में, इन टॉप फाइव सब्जेक्ट्स में रहता है। तो ये जो है वो मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर लेके आ रही हूँ, राइट। जो ये सारी चीज़ें हैं ये मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आने वाली हूँ। एक और चीज जो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि ये जो बैच है ये आप सभी लोगों के लिए कितने कॉस्ट में आने वाला है, two thousand four hundred and ninety nine rupees, यानी कि आप लोगों के लिए चौबीस सौ निन्यानवे रुपए के अंदर ओनली पेपर वन है। और अगर आप complete paper one plus paper two लेते हो तो ये आपके लिए three thousand nine hundred and ninety nine rupees के अंदर है। बल इमेजिन करिएगा कि आप ऑलरेडी एटम टू पॉइंट ओ के अंदर हो और आपको दो साल के पेपर्स में करवाती हूँ, जैसे आपको मैंने बताया ना दो हज़ार तेईस में तीन पेपर्स हुए हैं, तो आपके लिए तो एक्चुअली में तीन पेपर्स है जो मैं खुद सॉल्व कराऊंगी, दो हज़ार बाईस के क्वेश्चंस भी सॉल्व हो जाएंगे। ये तो आपको एटम में मिलता ही है, पर अगर आपको दो हज़ार चौदह से पूरे दस साल के पेपर सॉल्व करने हैं मेरे साथ में, तो आपका कॉस्ट जो है मान लीजिए थ्री ट्रिपल नाइन सभी बच्चों के लिए, तो आपका ये कॉस्ट होगा one triple nine. Paper one के अंदर अगर बाकी सभी कॉस्ट बच्चों का जो कॉस्ट है वो हो रहा है टू फोर डबल नाइन, तो आप सभी बच्चों के लिए जो है ये बैच आ जाएगा वन टू फोर नाइन के अंदर, है ना। तो ये है जो आप सभी लोगों के लिए मैं लेके आई हूँ। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो बैच है ये मैं स्टार्ट करने वाली हूँ गाइज इस मंडे से, मंडे ही है ना, फिफ्थ को, जो भी है फिफ्थ फरवरी से मैं ये बैच स्टार्ट करने जा रही हूँ, ठीक है ना। हम पहले ही बता दें कि हफ्ते के अंदर जो है वो मैं आप लोगों के लिए सिक्स डेज ये लाइव क्लासेस लेने वाली हूँ, ठीक है। और ठीक है गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। एनरोल करना चाहते हो तो जरूर बताइएगा। बाकी मिलूंगी सुबह एट एम वाले हमारे free of cost YouTube session के ऊपर, ज्वाइन कर लीजिएगा। Bye bye and take care.